प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
दुख से जब हूँ परेशान, जब जाना चाहता हूँ पार, दुख से जब हूँ परेशान, जब जाना चाहता हूँ पार, तब उसका उम्दा काला रोशनी का होता मीना, तब उसका उम्दा काला रोशनी का होता मीना।
आज का संदेश प्रभु के दास O M Mathew Banglore से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
परमेश्वर के नाम की स्तुति हो। एक और बार प्रभु को उपस्थिति में प्रभु का वचन सुनने का मौका प्रभु ने दिया, इसलिए मैं प्रभु को धन्यवाद करता हूँ। आज से हम लोग फिलिप्पियों का किताब से कुछ बातें देखेंगे। नया नियम का एक पत्रिका है फिलिप्पियों का पत्रिका। प्रेरित पौलुस इस पत्रिका का लेखक है। इसका सारांश कहा जाए, हम दो का पांच में हम लोग देखता है, दूसरा अध्याय पांचवा अध्याय में, जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसे ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। प्रभु पर विश्वास किया हुआ लोगों से प्रेरित पौलुस कहते हैं, आपका स्वभाव, आपका आचरण कैसे होना चाहिए। कोई भी व्यक्ति का स्वभाव से तुलना करने के लिए नहीं बताया गया। हम बताते हैं, जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसे ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। फिलिप्पियों के लिए प्रेरित पौलुस ने जो मदद भेजे हैं उसके लिए एक धन्यवाद का चिट्ठी लिख रहा हूं। इस चिट्ठी लिखने के साथ साथ कुछ उपदेश भी जो फिलिप्पियों का विश्वासियों को दे रहा है कि आपको मसीहत में एकता से रहना जरूरी है। एकता को बहुत महत्व दिया गया है, लेकिन इस पत्रिका का एक बात सरल रीति में कह सकता है, केवल प्रभु यीशु मसीह में एकता और आनंद संभव है। एक और बार ध्यान दीजिएगा, केवल प्रभु यीशु मसीह में सही एकता और खुशी संभव है।
इसलिए प्रेरित पौलुस ने इस कलीसिया को प्रभु में खड़े रहने में और यीशु मसीह का जैसे मन होने के लिए और हमेशा प्रभु में आनंद रहने के लिए बताता है। पहला अध्याय का पहला अध्याय का इक्कीसवां पद बहुत महत्वपूर्ण पद है। ये बताता है पहला अध्याय का पहला अध्याय का हाँ, पहला अध्याय का इक्कीसवां पद, क्योंकि मेरे लिए जीवित रहना मसीह है और मर जाना लाभ है। यदि दूसरा अध्याय में जाए, वही हम लोग जो देख लिया है उसका सारांश ये, जैसा मसीह का स्वभाव था वैसे ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। तीसरा अध्याय में जो तीन का बीस और इक्कीस पद में हम लोग पढ़ते हैं, तीन का बीस और इक्कीस पदों में, पर हमारा संदेश स्वर्ग पर है और हम एक उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह वहां से आने का बाट जो रहे हैं। इक्कीसवां पद, वह अपनी शक्ति के उस प्रभाव के अनुसार जिसके द्वारा वह सब वस्तुओं को अपने वश में कर सकता है, हमारी दीनहीन देह का रूप बदलकर अपनी महिमा की देह के अनुकूल बना देंगे। हमारा नागरिकता स्वर्ग में है और हमारा दीनहीन शरीर शरीर प्रभु का महिमामय शरीर में बदल जाएंगे। चार अध्याय का जो सारांश ये तेरहवां पद में, जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें सब कुछ कर सकता है। प्रेरित पौलुस एक शक्तिहीन व्यक्ति है, उनको कुछ कर नहीं सकता, वो खुद बताते हैं, लेकिन बताते हैं जो सामर्थ्य देने वाला प्रभु मेरे साथ है, इसलिए मुझे सब कुछ कर सकता है। सो पहला अध्याय में प्रेरित पौलुस का वर्तमान जो परिस्थिति को बताता है। दूसरा अध्याय में एक सा माइंड होना, यीशु मसीह के जैसे मन होना, स्वभाव होने के बारे में बताता है। तीसरा अध्याय में प्रभु यीशु मसीह का को और जानने के लिए, उनका पुनरुत्थान का शक्ति को समझने के लिए वो बता रहा है, वो भी कोशिश कर रहा है। और चार अध्याय में वो बताता है यीशु मसीह का शांति हमारा जीवन में अनुभव करे। इस पत्रिका में जो आनंद जो शब्द है कई बार जोर दिया गया है। एक का चार में हम लोग पढ़ते हैं, पहला अध्याय का चार पद में हम इसी प्रकार हम लोग देखते हैं, और जब कभी तुम सबके लिए विनती करता हूं तो सदा आनंद के साथ विनती करता हूं। पौलुस बताते हैं, मैं आपके लिए विनती कर रहा, लेकिन आनंद के साथ मैं विनती कर रहा हूं। चार का चार में बताता है, प्रभु में सदा आनंदित रहो, मैं फिर कहता हूं आनंदित रहो। सो आनंद शब्द को उन्होंने बार बार इस्तेमाल किया गया। इस पत्रिका को जो प्रिजन एपिसल, मतलब उन्होंने कारागृह में रहकर लिखा हुआ पत्रिका के रूप में हम देखता है। पहला अध्याय का तेरहवां पद में ये बात हम लोग देखता है, पौलुस बताता है, यहाँ तक कि कैसर के राजभवन की सारी पलटन और शेष सब लोगों में यह प्रकट हो गया कि मैं मसीह के लिए कैद हूं। वो कैद है और मसीह के लिए प्रभु का काम से उन्होंने कैद है। सो ये एक थोड़ा हमें चमत्कार के रूप में देखेंगे कि जेल में रहते हुए, कारागृह में रहते हुए कैसे इतना आनंद का विषय लिख सकता। प्यारे भाइयों, यही मसीह जीवन है। हमारा जीवन में तकलीफ आ सकता, मुसीबत आ सकता, लेकिन प्रभु में हर परिस्थिति में आनंद रहने, आनंद में रहने के लिए पौलुस बताता। प्रभु की इच्छा तो अगला सप्ताह हम आगे की ओर देखेंगे। इस पत्रिका को पढ़ने के लिए कोशिश करें और हमारा जीवन में उस आनंद प्रभु का मन होने के लिए जो सुनने वाला सबको प्रभु आशीष दे। प्रभु के नाम की स्तुति हो। आमीन।